ओम नमस्षिवाय जैश्री महांकाल हर हर मादेो दोस्तों आप सभी का आपकी अपनी चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभारे आपके कामों में बहुत रुकाउट आती है कामों में बहुत सारी अर्चने आती है कोई काम हमारा बनता नहीं हम जिस भी काम के लिए बहुत प्रयास करते है सुरुवात में हमारे पैसे भी लग जाते है थोड़ा काम चलता भी आगे तक और फिर जाके खतम हो जाता है या कोई इस तरह का सरकारी कार है या इस तरह का कोई हमारे जीवन में ऐसे काम है जो काम होने से हमारे जीवन में एक बदलाव आ सकता है कि ये काम हो जाए तो बहुत अच्छा हो क्योंकि जब व्यक्ति परेशान और हताश होता है और निराश होता है और उसके कारे नहीं बनता है तो उसे जो मन में फील होता है वो बहुत बुरा लगता है उसे ऐसा लगता है कि मैं चारोर से घिर चुका हूँ उसके लोग साथ छोड़ देते हैं उसका मदद जितनी सारी होती वो लोग कोई मदद करने के लिए नहीं आते तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़ादा ज़रुरी है खासकर अपनी लाइफ में जो कामों में आपके रुकावटे आ रही है मैं आज आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि अगर आपके किसी भी कारे में अर्चने और रुकावटे आ रही है तो ग्रहोग के अकोडिंग जोतिश के अनुसार कुछ ऐसे सिध्ध तरीके जिन तरीकों से शत्थ परतिशत आपको फाइदा मिलेगा और आपके काम जरूर होंगे दोस्तो आप सभी का चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट्स में भोले नात का कोई एक नाम लिखे हर हर महादेव लिखे जैईशू शंभो लिखे लेकिन भोले नात का कोई एक नाम जरूर लिखे मुझे बहुत अच्छा लगेगा आप चाहते अपनी कुंड़ी का विश्लेशन हमसे करवाना जिसे जीवन में कोई तकलीफ या परिशानी जिससे आप वरतमान में गुजर रहे हैं जो प्रशन आपको बहुत बेचेन कर रहे हैं स्क्रीन पर हमारे नमबर चल रहे हैं आप वाटसअप पर अपोडमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं अफीस शुलक लागोए साती साथ जनम तारीक जनम समय और जनमिस्थान आपको पता होना अनिवारी है सबसे पहली चीज़ कि जब भी कोई काम हमारे नहीं बने तो हम बहुत नेगिटिव हो जाते हैं हम बहुत परेशान हो जाते हैं बहुत हताश हो जाते हैं तो इस नेगिटिविटी से पहले तो आपको दूर रहना होगा मैं आप दूर रहने की बाद क्यूं कह रहा हूं उसे समझे क्योंकि एक नकारतमक सरीर, एक नकारतमक गुद्धी हमेशा नकारतमक परिणाम देंगे मैं ये भी समझ रहा हूं कि ये बहुत कठीन है लेकिन ये आपको करना होगा जैसे भी करके दीरे-दीरे इसमें इंप्रूब करना होगा दूसरा जो सबसे जादा सिद्ध तरीका है जिससे की बहुत से जातकों को फाइदा मिला है आप एक डियूरेशन में आप खुद संकल्प ले कि हे भगवान, हे हनमान जी महराज मैं तीन दिनों में सो बार हनमान चलिसा का पार्ट करूँगा हनमान चलिसा अगर आप सो बार पार्ट एक संकल्प में कर लेते हैं और जब आप वो सो बार हनुमान चलिसा का पार्ट करें जो आपका संकल्प लिया हुआ है और बिल्कुल सकारत्मक्तावे से अपने काम को दूसरी तरब छोड़ दें काम के नियमित न करें कि ये काम के लिए मैं कर रहा हूँ जो गिव और टेक वाला जो एक रिस्ता होता है वो रिस्ते से नहीं हम निस्वार्थ भाव के साथ सो बार हनुमान चलिसा का पार्ट करें सो बार पार्ट कर कोई चूटई बंदी महासुक होई ये जब आप हनुमान चलिसा पढ़ेंगे उसमें ये एक चोपाई आती है और ये बिल्कुल सत परतिसत सच है दोस्तों जब आप इसका पार्ट करेंगे लेकिन संकल्प लेना होगा ये बात याद रखना दूसरा जो महत्पूर्ण चीज है जब कोई काम हमारे नहीं बने तो हमारे जो पुराने कपड़ें हैं पुराने चपड़ें जूतें हैं इन्हें आप घर से बाहर करतें क्योंकि ये शनी के प बाहर करतें घर से कचरे में डाल दें उनुने ये करने से भी बहुत फाइदा हो और सबसे महत्पूर्ण गुरु मंत्र आप अपने गुरु मंत्र का जाब करें उम नमे शिवाय उम नमे शिवाय सब चीज अच्छी होगा